गुट मॉरिंग स्टूडेंट्स हम बच्चो चैप्टर 4 रीट कर रहे थे है ना बच्चो हमने कल क्या पढ़ा था चैप्टर 4 के बारे में हमने इसमें बैला के बारे में पढ़ा था जो 1st टाइम स्कूल जा रही थी ठीके बच्चो तो स्कूल जाते वक्त उसे क्या लग रहा था उसे डर भी लग रहा था और उसे खुशी भी हो रही थी उसे ये लग रहा था कि वो स्कूल जाएगी तो उसके आसपास वाले जो उसके दोस्त होंगे जो क्लासमेट्स होंगे वो उसे बात करेंगे या नहीं करेंगे तो बच्चों ये सब thoughts उसके दिमाग में चल रहे थे बेला के parents उसे school तक छोड़ने जाते हैं ठीके अब देखिए जब वो उन्हें उसे छोड़ देते हैं तो बेला को उसके father और mother goodbye बोलते हैं अब हम आगे से पढ़ेंगे कि क्या होगा आगे है ना चलिए ठीके यहां से पढ़ेंगे इतना हमने कल पढ़ लिया था बेला says बेला केती है good bye mommy good bye papa वो अपने पापा और मम्मी दोनों को क्या केती है bye mommy bye papa है ना क्योंकि वो कहा जा रही है वो school जा रही है अब ठीके बेला goes into her classroom बेला कहा जाती है अपने अपनी class में जाती है अपने classroom में जाती है हर classroom उसका जो classroom था has clean white walls कैसी walls दीवारे कैसी थी clean साफ सुतरी white color की सफेद color की उसकी class की दीवारे है ना it has little yellow tables and chairs और classroom में क्या थी यह देखो yellow color की छोटी छोटी क्या थी tables थी और chairs थी है ना किसके लिए बच्चों के बैठने के लिए बच्चों आपकी classes में भी होगी ना छोटी स्टूल और छोटी टेबल ठीक है जिसमें बैठकर आप क्या करते हैं लिखते हैं there are many beautiful pictures on the wall there are वहाँ पर उसके classroom में many beautiful pictures बहुत सारी क्या थी सुन्दर सुन्दर तस्वीरे थी on the wall कहां पे दिवारों पर हमारी classes में भी लगे हुई है ना बच्चों pictures और poster लगे हुए हैं चार्ट लगे हुए हैं जिससे हम क्या करते हैं पढ़ते हैं और हमारा classroom कैसा लगता है बहुत ज़्यादा beautiful लगता है ना देखिए जैसे इस image में लगे हुई है pictures ये रही ये रही और ये रही blackboard है tables है है ना और क्या है chairs है और सभी बच्चे बैठे classroom भी ऐसा ही होता है ना चलिए बेला says बेला कहती है hello सबको hello बोलती है to her new classmates किसको classmates कोन होते हैं बच्चों जो हमारे friends होते हैं जो हमारी class में होते हैं वो हमारे classmates होते हैं तो बेला क्या करती है जैसे ही class में जाती है, सब को hello बोलती है हर classmate say hello उसके जो classmate है, जो उसके class में पढ़ते थे बच्चे वो उसे क्या कहते है, hello बोलते है, वो भी बोलते है to her, to, उसे भी hello बोलते है Bella's teacher is, Bella की teacher कौन है, Mrs. Swati क्या नाम है Bella की teacher का, Mrs. Swati आपके teachers की name भी अलग-अलग होंगे तो Bella की teacher का name क्या है, Mrs. Swati she comes and says अब Mrs. Swati क्या करती है, class में आती है और बोलती है, good morning children क्या बोलती है, good morning प्यारे बच्चो जैसे आप बोलते हो ना, class में जब में आती है तब good morning teacher, वैसे ही जो Bella की में है, वो क्या कहती है good morning children, ठीके, चलिए आगे all the children से सभी बच्चे कहते हैं, फिर वो सभी मिलके क्या कहते है, good morning ma'am जैसे ही उनकी में कहती है, good morning children तो बच्चे reply करते है, good morning ma'am ठीके, Mrs. Swati talks to the children kindly kindly, Mrs. Swati talks, बात करती है to the children, बच्चों से kindly, बहुती प्यार से, बहुती धीरे से है no, she takes them out to play वे उन्हें takes, लेके जाती है, out to play खेलने के लिए उन्हें गार्डन में लेके जाती है all the children are very happy, सभी बच्चे खुश हो जाते हैं, खेलने के नाम से सब अराम से सारे बच्चे खुश होते हैं it is soon time to go home, अब देखी, अब जल्दी ही घर जाने का टाइम हो गया bella's mother and father came to take bella home, क्या करते हैं, bella के mother और father उसे लेने आते हैं क्योंकि उसका first दिन था, bella wants waves to her new friends, bella waves, bella क्या करती है, बाय करती है waves, हाथ हिलाना, she says goodbye सारा, क्या कहती है वो, goodbye सारा, अपनी friend सारा से कहती है, bye सारा, goodbye जेकी, अपने दोस्ष जेकी से कहती है, goodbye जेकी, सारा and जेकी wave to her too तो सारा और जेकी wave, वो भी क्या करते हैं, उसकी तरफ हाथ ही लाते है, goodbye bella दे से, goodbye bella, वो भी उन्हें बाय कहती है, वो भी उन्हें उसे बाय कह देते है bella is happy, she had fun at school, bella बहुत खुश थी, क्योंकि उसने स्कूल में बहुत मज़े किये, है ना, तो bella का क्या हुआ बच्चो, first दिन, बहुत ही अच्छा निकला स्कूल का, ठीके, आपको क्या करना है, बच्चो चैप्टर में, आपको copy में करने है, word meanings, yellow box वाले, ठीके, और हम इस afraid, first, क्या है यह, afraid, feeling or frightened, fear, बच्चो इसका मतलब होता है, afraid का मतलब डरना, ठीके, चलिए, kindly होता है, pleasantly, pleasantly, या फिर प्यार से, ठीके, soon, quickly, मतलब जल्दी, ठीके, अब waves, waves होता है, moves, hand, हातों को हिलाना, ठीके, ओके, चलिए, अब आप क्या करना, इस chapter को revise कर लेना, ओके, और आप word meanings कर लेना, ठीके, thank you